क्रिकेट की इनसाइड खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हिंदुस्तान क्रिकेट और सबसे पहले वीडियो देखने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं। भारतीय टीम के पूर्व स्टार बल्लेबाज युवराज सिंह कनाडा में खेली जा रही ग्लोबल टी लीग में तूफानी पारी खेलकर अपनी टीम को टूर्नामेंट में पहली जीत दिला दिया। दरअसल अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास के बाद युवराज के बारे में कहा जा रहा था कि अब उनका दौर खत्म हो गया, लेकिन युवराज सिंह ने तूफानी पारी खेलकर साबित कर दिया कि आज भी वह मैदान पर टिक गए तो दुनिया के किसी भी गेंदबाज की धज्जियां उड़ा सकते हैं। एक सौ इक्यानवे रनों के विशाल लक्ष्य का पीछा करने उतरी युवराज की टीम की शुरुआत अच्छी नहीं रही और पारी के पहले ओवर में ही कुल 11 रन के स्कोर पर रोड्रिगो थॉमस के रूप में टोरंटो नेशनल्स को पहला झटका लग गया। अब इस झटके से टीम उबर पाती कि 29 रन के स्कोर पर दूसरा विकेट भी गिर गया। इसके बाद बल्लेबाजी करने आए युवराज सिंह ने दबाव में न सिर्फ तूफानी पारी खेली बल्कि अपने आलोचकों को भी करारा जवाब दे दिया। युवराज सिंह ने बेखौफ अपने चीर परिचित अंदाज में जमकर गेंदबाजों की खबर ली। युवी ने बेशक 35 रन की छोटी पारी खेली, लेकिन उनके खेलने का वही पुराना अंदाज देखकर क्रिकेट फैंस गदगद हो गए। युवराज सिंह के अलावा मनप्रीत गोनी ने भी 12 गेंद पर 33 रन की पारी खेलकर टोरंटो नेशनल्स की जीत में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। वहीं युवराज सिंह की इस तूफानी पारी को देखने के बाद काफ़ी क्रिकेट फैंस बीसीसीआई को कोस रहे हैं कि युवराज सिंह जैसे दिग्गज बल्लेबाज का अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट करियर बर्बाद कर दिया। इसके अलावा कुछ लोगों ने युवराज की इस धमाकेदार पारी के बाद आईपीएल में मुंबई इंडियंस के कप्तान रोहित शर्मा को भी आड़े हाथों लिया है। दरअसल युवराज सिंह के बारे में कहा जाता है कि उन्हें टीम इंडिया से बाहर करने के पीछे रोहित शर्मा, विराट कोहली और महेंद्र सिंह धोनी के साथ-साथ बीसीसीआई का भी हाथ है। कहा तो ये भी जाता है कि आईपीएल 2019 में शुरुआती मैचों के बाद मुंबई इंडियंस की प्लेइंग 11 से युवराज सिंह को बाहर करने के पीछे बड़ी साजिश रची गई थी, क्योंकि युवराज सिंह बेहतर प्रदर्शन करते तो चयनकर्ताओं को भारतीय टीम में शामिल करने के लिए मजबूर होना पड़ता। खैर जो भी हो, युवराज सिंह ने एक बार फिर साबित कर दिया कि वह दुनिया के सबसे बेहतरीन बल्लेबाजों में से एक हैं। युवराज सिंह के बारे में काफ़ी लोग का ये भी कहना है कि 2007 और 2011 वर्ल्ड कप में भारतीय टीम की जीत का श्रेय धोनी को नहीं बल्कि युवराज सिंह को दिया जाना चाहिए। दोस्तों, अगर आप भी युवराज सिंह के फैन हैं तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। और हाँ, युवराज सिंह, रोहित शर्मा और महेंद्र सिंह धोनी, इन तीनों में सबसे बेहतरीन बल्लेबाज आप किसको मानते हैं? अपना जवाब कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।